हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रगति और आप सबका इस नए वीडियो में बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर किसी वजह से आपको youtube का जो channel है आपका उसको delete करना है, परमानेंटली delete करना है, तो फ्रेंड्स उसको कैसे कर सकते हो? फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है और आज हम इस वीडियो में वो जानेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद आपको यहाँ पे youtube डॉट कॉम ऐसे करके टाइप कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे youtube डॉट कॉम टाइप करोगे तो आपको इस तरह का स्क्रीन मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको जो channel delete करना है वो यहाँ पे नहीं है तो फ्रेंड्स वहाँ पे जो प्रोफाइल पिक था राइट कॉर्नर में उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके जो अकाउंट्स लिंक्ड है वो मिल जाएंगे और वहाँ से आपको जो अकाउंट delete करना है उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसको सिलेक्ट करने के बाद ऊपर जो थ्री डॉट्स दिख रहे थे उस पर क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट आपको चूज़ कर लेना है। उसको चूज़ करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस तरह का एक स्क्रीन मिल जाएगा, ठीक है। ये स्क्रीन मिलने के बाद आपको राइट कॉर्नर में जो आपका यहाँ पे प्रोफाइल पिक दिख रहा है, जो channel आपको delete करना है उसका जो प्रोफाइल पिक दिख रहा है, पिक्चर दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। वहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको एक वहाँ पे ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे आपको थर्ड नंबर का एक ऑप्शन मिलता है youtube स्टूडियो, या फिर कभी-कभी वहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो ऐसा भी होता है, ठीक है। तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको लेफ़्ट कॉर्नर में, नीचे के साइड में लेफ़्ट कॉर्नर में आपको सेटिंग का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस तरह का स्क्रीन मिलेगा। तो उसमें आपको सेकेंड नंबर का जो ऑप्शन है channel का, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बेसिक इन्फो, एडवांस सेटिंग मिलता है। तो सेकेंड नंबर का जो एडवांस सेटिंग है उस पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद रिमूव youtube कंटेंट बोलना है, सेकेंड नंबर का ऑप्शन। यहाँ पे आपको पासवर्ड पूछा जाएगा, आपका जो अकाउंट है उसका पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है और नेक्स्ट बोलना है। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट बोलोगे तो आपको यहाँ पे हाइड और delete your content from YouTube इस तरह का एक आपको स्क्रीन मिलता है। यहाँ पे I want to hide my channel और I want to permanently delete my content आया, तो उस पर आपको क्लिक करना है, I want to permanently delete my account. उसके बाद यहाँ पे आपको टिक मार्क कर लेना है उस बॉक्स में। वहाँ पे टिक मार्क करने के बाद आपको उसको, और उसके बाद आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी पूछा जाएगा, जो ईमेल आईडी आपको delete करना है उसको पूछा जाएगा delete my content permanently ऐसे बोल दें। तो फ्रेंड्स इतना आसान है ये delete करना।